जय हिंद, welcome to Vijaypath Education Palampur. एक बार आप सभी का H R T C online batch में हार्दिक स्वागत है। आज एक बार फिर से हम आपके साथ ऑनलाइन क्लास में जुड़ चुके हैं। इस क्लास में हम मोटर वाहन से रिलेटेड सड़क सुरक्षा संकेत जानकारी और ड्राइविंग से रिलेटेड जितने भी सुझाव या फिर नियम रहेंगे उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। सो क्लास आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा Hrtc का ऑनलाइन पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप W W dot Vijaypath education dot com के ऊपर या फिर प्ले स्टोर से Vijaypath government exam preparation app download कर सकते हैं, जिसमें से हमने सिर्फ दो सौ रुपये में Hrtc conductor का ऑनलाइन बैच रखा है, जिसमें आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी। साथ में Hrtc conductor exam के ऑनलाइन नोट्स भी आपको वहां पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो बिल्कुल नॉमिनल सा प्राइस हमने रखा है ताकि हर बच्चे जो हैं उस बैच को ज्वाइन कर सकें। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास।
तो आज की इस क्लास का पहला क्वेश्चन है, ये देखिए आपके पास एक सिंबल दिया गया है, किस चीज़ का सिंबल है? ऊपर की तरफ एरो लगाया गया है, यानी कि आपको जो है वो सिर्फ किस तरफ आप जा सकते हैं, आगे की ओर जा सकते हैं। प्रवेश निषेध, बाएं निषेध, एक तरफ रास्ता। तो देखिए सिर्फ ऊपर की तरफ एरो है, यानी कि हम सिर्फ आगे की ओर जा सकते हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीयूसी प्रमाण पत्र की वैलिडिटी कितनी होती है? पीयूसी यानी कि जो पोल्यूशन का सर्टिफिकेट आपका बनता है व्हीकल्स का। देखिए तीन जो है वो, आ, तीन नहीं चार जो है वो आपकी मेन चीज़ें मानी जाती हैं गाड़ी को चलाते हैं। इसमें पहला है आपके पास गाड़ी की रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए, यानी कि गाड़ी किसके नाम की है, गाड़ी के जो ओरिजिनल उसके फॉर्म्स हैं, उसके जो कागज़ हैं वो आपके पास होने चाहिए। सेकंड, आपके पास गाड़ी को चलाने का लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। थर्ड, आपके पास पोल्यूशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, क्योंकि 2020 के बाद जो है सरकार ने बिल्कुल कंपलसरी कर दिया है कि आपके पास पॉल्यूशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं तो आप चालान भुगतान कीजिए। और फोर्थ है गाड़ी की इंश्योरेंस। तो इससे पहले 2020 से पहले तो ये आपके ऑफलाइन ही चेक किए जाते थे सारे के सारे, यानी कि आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, लेकिन अब इसको ऑनलाइन डिजिटल जो डिजिटल में जो है वो उसको डाल दिया गया है। बस आपकी गाड़ी का वो नंबर डालेंगे और पूरी डिटेल आपकी वहाँ पे निकल आएगी। अगर आपके पास आपके पास पोल्यूशन आपके पास अगर पुराना अपडेट नहीं करा है तब भी उनको पता चल जाएगा, तब भी आपका चालान होगा। इंश्योरेंस अगर आपने नहीं कराई है तब भी वो ऑनलाइन तरीके से उनको जो है वो पता चल जाएगा। पहले क्या होता था कि आप कागज़ दिखाते थे, आप फेक भी बना सकते थे, लेकिन अब जो है वो बिल्कुल डिजिटल तरीके से जो है वो उसको चेक किया जाता है। तो पोल्यूशन सर्टिफिकेट की वैलिडिटी कितनी होती है? तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा इसका एरर है। पहले छः महीने का पोल्यूशन सर्टिफिकेट बनता था, लेकिन अब जो है वो एक दो सालों से जो है वो उसको एक साल का जो है वो बना दिया है। तो इसको आप थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। पोल्यूशन सर्टिफिकेट छः महीने के साथ साथ अब एक साल का भी बनाया जाता है और ज़्यादातर अब जो है वो इसको एक साल का ही बनवाते हैं। नेक्स्ट देखिए, ये चिन्ह क्या दर्शाता है? आपने अपने घरों के आसपास ये देखा होगा रास्तों में। तो ये जो है वो दाईं तरफ एक एरो है, यानी कि दाईं तरफ आपको चलना है, दाएँ हाथ की तरफ घुमाव है, हाँ बिल्कुल सही ऑप्शन है। दाहिने चढ़ना नहीं, चढ़ाई की तो बात ही नहीं की गई है, तो ऑप्शन बी तो आएगा नहीं। दाईं ओर चलते रहे, हाँ ये भी हो सकता है कि आप दाईं ओर चलें। दाईं तरफ स्कूल है, नहीं स्कूल का एरो तो दिया नहीं है, तो इसका जो है वो क्या है, आपको राइट टर्न क्या है, मुड़ना है, घुमाव है। सो ऑप्शन ए जो है वो इसको हम क्या करेंगे, बिल्कुल राइट आंसर टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, नई कार के लिए एक बार टैक्स है। हाँ बिल्कुल, जब भी हम नई कार लेते हैं, अपनी गाड़ी की जो रजिस्ट्रेशन हम उसको करवाते हैं, तो उसमें हम क्या करते हैं, गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं, ठीक है। तो वो टैक्स है कितना, यानी कि जब भी हम कोई गाड़ी लेते हैं, जैसे छः सात लाख की अगर हमने गाड़ी ले ली तो पच्चीस तीस हज़ार जो है वो गवर्नमेंट का उसमें टैक्स लगता है एज अ रजिस्ट्रेशन की उन फॉर्म्स में। तो वो कितने सालों के लिए वैलिड रहता है, तो वो पंद्रह साल के लिए, जब तक वाहन वाहन का पंजीकरण रद्द नहीं होता था, नहीं अठारह साल या फिर पाँच साल नहीं। देखिए इंश्योरेंस जो है वो नॉर्मली गाड़ी की जो है वो हम अपने ऊपर डिपेंड करते हैं कि हमें कितने सालों तक करवानी है, लेकिन आजकल गाड़ियाँ जो है वो या तो तीन साल या फिर पाँच साल की इंश्योरेंस जो है वो करवा के देती हैं विद थर्ड पार्टी, लेकिन जो उसका टैक्स है वो जो है वो पंद्रह साल के लिए जो है वो भरा जाता है, नहीं जब तक वाहन का पंजीकरण रद्द नहीं किया जाता, नहीं इसका ऑप्शन बी नहीं आएगा, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नई गाड़ी के लिए पंद्रह साल तक जो है वो टैक्स जो है वो भरा जाता है, उसके बाद उसकी फिर से जो है वो उसको जो है वाहन की नई रजिस्ट्रेशन जो है वो हमें करवानी पड़ती है, उसको बढ़ाना पड़ता है। सो ऑप्शन ए जो है वो इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन देखिए, आप मोटरसाइकिल के लिए एक लर्निंग लाइसेंस प्राप्त करके क्या क्या कर सकते हैं, यानी कि मोटरसाइकिल का आपने एक लर्निंग लाइसेंस ले लिया। लर्निंग लाइसेंस जो है वो परमानेंट लाइसेंस बनने से पहले बनाया जाता है, छः महीने के लिए आपका ये वैलिड रहता है। आपको इसके लिए पहले कंप्यूटर का टेस्ट आपको देना पड़ता है, उसके बाद <clears throat> आपका जो है वो लर्निंग लाइसेंस जो है वो बन जाता है। यानी कि आपको जानकारी है, कंप्यूटर टेस्ट का मतलब है कि आपको जानकारी है कि आपको किस तरीके के सिंबल्स का यूज़ करना है, किन रूल्स को आपको फॉलो करना है और किस तरीके से आपको गाड़ी जो है वो ड्राइव करनी है। उसके छः महीने के बाद आपकी जो है वो ट्रायल की जाती है, छः महीने के अंदर अंदर, महीने में एक या दो बार आपकी ट्रायल हो सकती है, वो डिपेंड करता है आपके आरटीओ के ऊपर। अब जब भी उसकी ट्रायल होगी, यानी कि फिजिकल तरीके से आपसे चेक किया जाएगा कि आपको गाड़ी चलाने आती है या फिर नहीं आती है, तो मेन जो आरटीओ के ऑफिसर होते हैं, एसडीएम साहब हो सकते हैं, तहसीलदार हो सकते हैं, वो भी वहाँ पे जाते हैं। आजकल वीडियो रिकॉर्डिंग होती है, तो वो चेक करते हैं कि आपको गाड़ी चलाने आती है या फिर नहीं आती है। आपने ड्राइविंग लाइसेंस बनाया होगा,
तो जब आपके पास एक लर्निंग लाइसेंस है, सिर्फ एक लर्निंग लाइसेंस है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप पीछे एक महिला को बिठाकर वाहन चला सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन ए में बताया गया। नेक्स्ट, ट्रैफिक कम होने पर आप ड्राइव करेंगे। थर्ड में बोला आप किसी अन्य व्यक्ति को मोटरसाइकिल पर नहीं ले जा जाएंगे सिवाय एक प्रशिक्षक के निर्देश प्राप्त करने के उद्देश्य से जो मोटरसाइकिल चलाने के लिए एक वैध ड्राइविंग लाइसेंस रखता है। पीछे तीन लोगों को बिठाकर चला सकते हैं। देखिए जब भी हम नई गाड़ी सीखते हैं तो गाड़ी के ऊपर हम क्या लगाते हैं, एक एल का निशान लगाते हैं टेप से या फिर कलर से, रेड कलर का, ठीक है, गाड़ी के फ्रंट और बैक मिरर में, ठीक है। तो एल का सिंबल हमने लगाया, एल का सिंबल होता है लर्निंग के लिए। इसका मतलब है कि हमें गाड़ी अकेली ही चलानी है, हम किसी को बिठा सकते हैं लेकिन वो एक इंस्ट्रक्टर के अकॉर्डिंग, यानी कि एक प्रशिक्षक जो हमें सिखाता हो, ठीक है, जो हमें ड्राइविंग सिखाता हो, उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीचे की तरफ एक एरो बनाया गया है, इसका मतलब क्या है, अनिवार्य बाएं रखें, बाईं तरफ रुकें, बाएं मुड़ें या फिर वापस जाएं। तो देखिए क्या इसका राइट आंसर है, अनिवार्य बाएं रखें। आपको बाएं मुड़ने, जब जब मुड़ने की बात आएगी तो एरो इस तरीके से होता है, लेकिन ये एरो बिल्कुल डाउन बर्थ है, यानी कि आप अनिवार्य क्या रखें, बाएं ही रखें, आपको हमेशा बाईं तरफ ही चलना है जब तक इस सिंबल का जो है वो नेक्स्ट सिंबल ना आ जाए। नेक्स्ट देखिए, लाल ट्रैफिक लाइट क्या दर्शाता है। तो ये तो आपने किया है, अगर आप ड्राइविंग करते हैं, आप अगर आप कंडक्टर का पेपर दे रहे हैं तो आई थिंक ये तो आपको नॉर्मल क्वेश्चन है, बिल्कुल पता होना चाहिए। लाल ट्रैफिक लाइट वाहन को रोकने के लिए, सावधानी के साथ आगे बढ़ने के लिए, गति को कम करने के लिए, धीरे धीरे आगे बढ़ने के लिए नहीं। रेड ट्रैफिक लाइट जो है वो वाहन को रोकने के लिए जो है वो उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए ये संकेत किस चीज़ के लिए है, बीच में ब्लू है और दोनों तरफ से जो है वो इस तरीके का एक क्रॉस जो है वो लगाया गया है। रुकना या खड़ा होना निषेध, रुकने के लिए, चौराहा के लिए या फिर पार्किंग के लिए। तो ये जो सिंबल है यहाँ पर बिल्कुल भी आप नहीं रुक सकते, खड़े भी नहीं होना है आपने यहाँ पे। ये आपका किसी सरकारी जैसे कोई कोर्ट है या फिर पुलिस स्टेशन है या फिर अस्पताल है, तो उस तरीके के वहाँ पे लगाया जाता है कि आप यहाँ पे खड़े ना हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक टी का सिंबल दिया गया है, किस चीज़ को शो करता है। आगे क्रॉस रोड है, नहीं क्रॉस रोड अगर सिंबल होगा तो वो इस तरीके का सिंबल होता है। टी प्रतिच्छेदन हो सकता है, संकीर्ण सड़क है या फिर आगे रास्ता बंद है। तो इसका जो ऑप्शन है वो है टी प्रतिच्छेदन, यानी कि जो रोड है वो टी की शेप का है। जैसे रोड है इस तरीके को भी आदमी जा सकता है, इस तरीके को भी, इस साइड को भी आदमी जा सकता है। तो किस आकृति का ये बना, टी आकृति का ये बना। नेक्स्ट वन, मोड़ पर ओवरटेकिंग करना, मोड़ पर ओवरटेकिंग करना क्या है, मना नहीं है, मना है, सावधानी पूर्वक करना चाहिए या फिर इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल मोड़ पर ओवरटेकिंग करना बिल्कुल मना है, ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल मना है, नहीं सावधानी पूर्वक करें, नहीं, ऑप्शन सी तो इसका नहीं आएगा। एक बार आप इस क्वेश्चन को चेक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि ऑप्शन बी या सी में से हम किसको ज़्यादा प्रेफर करेंगे। ये आपके लिए थोड़ा सा काम दिया है, आई थिंक मेरे अकॉर्डिंग तो ऑप्शन बी ही आना चाहिए।
फिर भी आप इसको चेक ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैदल चलने वालों को तेज़ झुकाव पर सड़क पार नहीं करनी चाहिए या एक बंद वाहन के बहुत करीब।
यानी कि जब हम चल रहे हैं, जैसे कि मैं पैदल चल रहा हूँ, तो जब तेज़ झुकाव वाली सड़क है, ठीक है, तेज़ झुकाव यानी कि जो सड़क नीचे की तरफ काफ़ी झुकी है, यानी कि बेंड है, या फिर एक बंद वाहन है, उसके आसपास से हमें सड़क जो है वो बिल्कुल क्लोजली पार नहीं करनी चाहिए। ऐसा क्यों? अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को असुविधा के लिए, अन्य वाहनों के लिए असुविधा के लिए, लंबी दूरी पर आने वाले अन्य ड्राइवर सड़क पार करने वाले व्यक्ति को नहीं देख सकता, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, क्योंकि जब एक तेज़ झुकाव है यानी कि बिल्कुल एक तीखा मोड़ है, तो वहाँ पे जो दूर से अगर कोई आदमी आ रहा है तो हम उसको नहीं देख सकते, या जो दूर से जो ड्राइविंग करके आ रहा है हम उसको नहीं देख सकते, तो इसकी वजह से एक्सीडेंट होने के जो है वो ज़्यादा चांसेस होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आज की इस क्लास का, एक वाहन के आगे निकलने से पहले क्या सुनिश्चित किया जाना चाहिए? यहाँ पे दो बार है, थोड़ी टाइपिंग एरर है। आगे निकलने से पहले क्या हमें करना चाहिए? आगे की राह स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है और आगे बढ़ने में सुरक्षित है, ये देखना चाहिए। कोई वाहन पीछे नहीं आ रहा, ये देखना चाहिए। सामने वाला वाहन बाईं तरफ मुड़ रहा है, ये देखना चाहिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वैसे तो लगभग सभी ऑप्शन जो है वो हमारे हिट हो सकते हैं, लेकिन हम किसको प्रेफर करेंगे, क्योंकि हमें आगे निकलना है तो हम देखेंगे आगे की तरफ। तो आगे की राह अगर हमें स्पष्ट दिखाई दे रही है, बिल्कुल साफ अगर आगे रोड दिखाई दे रहा है, क्लियर है, तो हमें आगे जो है वो हम अपनी सेफली आगे जो है वो हम बढ़ सकते हैं। तो नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए आप अपना नोट्स बनाइए, Hrtc की नेक्स्ट क्लासेस को हमारी ज्वाइन कीजिए और Vijaypath ऐप को आप डाउनलोड कीजिए। जय हिंद, जय भारत।